Hello everyone, welcome to live goal education, देखिए आज यानि की एक फरवरी 2019 को CMAT की official answer की release हो चकी है, अब मैं आप लोगों के ये बताने वाला हूँ कि आपको answer की को कैसे download करना है और कुछ questions बच्चे बता रहे हैं कि wrong हैं, तो उन wrong answers के लिए आपको objection कैसे लगाना है, क्या उसमें फी लगेगी या ये free of cost है, तो national testing agency exam connect कराती है, इसने answer की आज release की है, तो answer की download करने के लिए आपको simply NTA की official site पर जाना ही, ये official site है, और इसमें आपको दो method मिलेंगे login करने के, या तो आप अपना application number और password से login कर सकते हैं, या फिर application number के साथ date of birth के साथ आप login कर सकते हैं, और login करने के बाद आपको जो answers आपने mark किये थे, वो भी आपको देखने को मिलेंगे response sheet में, और जो right answer NTA वालों ने दिये हैं, वो भी आप वहाँ पर देख सकते हैं, उसके हिसाब से आप लोग ये guess कर पाएंगे, कि आपका score कितना हो पा रहा है, आप total जोड लीजेगा, अच्छा, जो questions wrong हैं, उन पर आप objection लगा सकते हैं निश्चित रूप से, और ये objection आप लगाएंगे तीन फरवरी तक, और तीन फरवरी तक ही आप ये answer की download कर सकते हैं, इसलिए आप आज के आज ही सबसे पहले answer की download करिए, उसका printout नकाल के अपने पास रख लीजिए, आप सारे questions को check करिए, cross verify करने के ब login के बाद में एक tab होगा, challenge regarding answer की, और इसमें question की ID होगी और आपकी question के सामने ID लखी होगी, उसमें से आपकी according जो answer सही है, उस पर आप check कर देंगे, और ध्यान देना सरफ एक ही answer पर tick करना, एक से जाना पर मत कर देना, और आपको ये compulsory है कि valid proof, अप proof कि कौन सा माना जाता है देखी या तो अगर numerical question हो तो आप उसको solve करके और upload कर दीजे pen paper से, अगर कोई general awareness के question में उन्होंने mistake दी हो तो NCRT या other reference book उनका आप reference दे सकते हैं, इसके साथ साथ में आपको ये free of cost बिलकुल नहीं है, आपको thousand रुपी की fees लगेगी, ये fee आप net banking debit card बगेरा से pay करने के बा आपका objection consider किया जाएगा, अगर आपका objection सही नकलता है, तो आपकी fee refund कर दी जाएगी, और अगर आपका objection सही नहीं नकलता, तो fee refund नहीं की जाएगी, तो आज है एक फरवरी 2019, तीन फरवरी 2019 के सुबए 11 बजे तक objection लगा सकते हैं, तो आज का दिन आप cross verification के लिए रखिए, जिन questions में आपको doubt है, आप Google search कर सकते हैं, या फिर आप चाहें, आप अपनी response sheet मुझे lifegoaleducation98.gmail.com पर mail भी कर सकते हैं, और mail करने के साथ में आप comment box में भी ये बता सकते हैं, कि मुझे इस question में doubt है, इन्होंने ये answer दिया, मैं निश्चित रूप से आप लोगों के साथ discuss कर नहेंगी, तो answer की download करिए, cross verify करिए, discussion करिए, comment करिए, channel को subscribe भी कर दीजिए, और finally, कल याने की 2 February को आपको objection लगाना है, अगर question गलत है, तो निश्चित रूप से आपको objection लगाना है, आप अपने कर्तब से पीछे मत हटिए, thanks for listening, God bless you all, जै हिंद!